एक सौ नवासी वोटों से हारी सीट पर बसपा लड़ेगी उपचुनाव, देगी बड़ी टक्कर। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, मैं हूँ पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं National Chaupal. लोकसभा 2024 के चुनाव के परिणामों के बाद कई ऐसे विधायक जो कहीं न कहीं विधायकी छोड़कर सांसदी के लिए चुनाव लड़े और जब सांसदी के लिए चुनाव लड़े तो वो सांसद भी बन गए। ऐसे में ये देखा गया कि कई ऐसी सीटें विधानसभा की वो कहीं न कहीं खाली हुई, जिसको लेकर अब तमाम प्रदेशों में उपचुनाव होने जा रहे हैं। बता दें कि उत्तर प्रदेश में भी उपचुनाव जारी है, इसके साथ साथ अब बिहार में भी उपचुनाव होने जा रहे हैं। बिहार में तमाम चार सीटों पर उपचुनाव होंगे और इन तमाम सीटों पर अनेकों अनेकों राजनीतिक पार्टियों की अपनी अपनी दावेदारी है। और बड़ी खबर यह है कि बहुजन समाज पार्टी ने भी इस उपचुनाव में अपने प्रत्याशी को चुनावी मैदान में उतार दिया है। आखिर कौन होंगे प्रत्याशी, किस सीट पर बसपा ने अपने कैंडिडेट को उतारा है, एक के बाद एक तमाम सीटों को लेकर, तमाम चीजों को लेकर आपके साथ हम रूबरू होंगे। बता दें कि तमाम चार जो विधानसभा है जिसमें से बेलागंज, रामगढ़, इमामगंज और तरारी, ये चारों ऐसी विधानसभा है जहाँ पर जो सांसद है, यहाँ पर जो आ, जो विधायक थे वो सांसद बन गए और ये सीट अब खाली हो चुकी है। और यहाँ से अब कहने के उपचुनाव को लेकर लगातार राजनीतिक पार्टियों की अपनी अपनी दावेदारी है। रामगढ़ की जो सीट, रामगढ़ की थी सीट शुरुआती दौर से बहुजन समाज पार्टी के लिए काफी ज्यादा निर्णायक देखी जा रही थी। कैमूर जिले की Ramgarhvidhansabha पिछली बार एक ऐसे नतीजे आए जो कहने के चौंकाने वाले हैं, जिसको लेकर तमाम आरोप प्रत्यारोप भी देखे गए। आप इस बात का अंदाजा नहीं लगा पाएँगे कि विधानसभा जैसे चुनाव में फकत एक सौ नवासी वोटों से बहुजन समाज पार्टी ने सीट को हारा था और इसी सीट पर फिर एक बार बहुजन समाज पार्टी ने इस उपचुनाव में अपने कैंडिडेट को, अपने प्रत्याशी को चुनावी मैदान में उतारा है। बता दें कि बिहार के इस विधानसभा सीट पर Ramgarhvidhansabha जो की है, यहाँ पर बहुजन समाज पार्टी ने सतीश कुमार, सतीश कुमार सिंह उर्फ पिंटू यादव, इनको अपना प्रत्याशी बनाया है। तो पिंटू यादव, सतीश कुमार सिंह, इनको अपना प्रत्याशी बहुजन समाज पार्टी ने बिहार में होने वाले उपचुनाव में Ramgarhvidhansabha से उतारा है। बहुजन समाज पार्टी के माध्यम से अभी यही कहा गया है कि बहुजन समाज पार्टी चार में से एक विधानसभा सीट पर ही उपचुनाव लड़ने जा रही है। अभी अमूमन तौर पर पूरी तरीके से पुख्ता खबर नहीं है। सूत्र के हवाले से यही कहा गया है कि फिलहाल बसपा एक ही सीट पर चुनाव लड़ने का इस बिहार प्रदेश में काम करेगी और बाकी की तमाम जो तीन सीट है अभी फिलहाल कुछ कहा नहीं जा सकता। वक्त के मुताबिक एक सीट से लेकर तो दो सीट पर भी बसपा विधानसभा का जो चुनाव, उपचुनाव जो है वो बिहार में लड़ सकती है। फिलहाल एक सीट निश्चित हो चुकी है जहाँ पर प्रत्याशी का नाम आपके साथ मैंने साझा कर दिया है। तस्वीर आपको एक बार दिखा दे कि तस्वीर से आप समझ पाएँगे कि आखिर जिस तरीके से बसपा की यहाँ पर दावेदारी है, ये आप देख रहे हैं कि प्रत्याशी बनाने को लेकर तमाम बहुजन समाज पार्टी के बिहार के यहाँ पर प्रदेश की इकाई आप देख पा रहे हैं। बहुजन समाज पार्टी के बिहार प्रदेश के केंद्रीय प्रभारी डॉक्टर लालजी मेदनकर आप देख रहे हैं। अनिल कुमार यहाँ पर मौजूद है, बहुजन समाज पार्टी के प्रदेश प्रदेश के प्रभारी यहाँ पर मौजूद है। तो तमाम बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ताओं के जरिए आप देख रहे हैं कि सतीश कुमार सिंह इनको बहुजन समाज पार्टी ने अपना कैंडिडेट बनाया है। और चौंका देने वाली जो खबर है वो तो आपको मैं थोड़ी देर इसके बाद बताऊंगा और आंकड़े देखकर आप काफी कुछ इस बात का अंदाजा लगा पाएंगे कि बहुजन समाज पार्टी के लिए इस सीट को लड़ना और जीतना ये काफी ज्यादा निर्णायक हो सकता है, क्योंकि नतीजे बहुजन समाज पार्टी के कहीं न कहीं पाले में ही दिखाई दे रहे हैं। ये नतीजे आप देखिए, ये नतीजे है पिछले विधानसभा चुनाव के। Ramgarhvidhansabha से बहुजन समाज पार्टी ने जब चुनाव लड़ा, जो नतीजे आए वो नतीजे कहने के चौंका देने वाले थे। अंदाजा नहीं लगाया जा सकता था कि ऐसा भी बहुजन समाज पार्टी के माध्यम से हो सकता है। ये 2020 के वो नतीजे जहां पर सुधाकर सिंह ये राष्ट्रीय जनता दल के प्रत्याशी थे और अंठावन हजार तिरासी वोट इन्होंने लिए थे। इस बात को फिर एक बार आप समझिए कि सुधाकर सिंह इन्होंने अंठावन हजार तिरासी वोट लिए और बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी अंबिका सिंह चुनावी मैदान में थे। सिर्फ और सिर्फ एक सौ नवासी वोटों के साथ इन्होंने इस चुनाव को हारा था। बहुजन समाज पार्टी ने एक सौ नवासी वोटों के साथ इस चुनाव को हारने का काम किया था। लेकिन इस बार ये कहने की रणनीति को लेकर दावा किया जा रहा है कि निश्चित ही सीट को पूरी मजबूती के साथ बहुजन समाज पार्टी अब लड़ेगी और कहने के सीट को जीतने का भी काम करेगी। तो आप समझिए कि एक ऐसी सीट जहां पर एक सौ नवासी वोटों से अगर बसपा अगर हार रही है तो ये कहने की कितनी चिंताजनक बात है। लेकिन इस बार जो कहने के बसपा पूरी मजबूती के साथ इस चुनावी मैदान में इस Ramgarhvidhansabha से है, जिस प्रत्याशी को मैदान में उतारने का काम बसपा ने किया है, अंबिका सिंह पिछली बारी 2020 में बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी थे और इनके जो भतीजे हैं, इनके भतीजे सतीश कुमार सिंह, इनको बसपा ने अपना कैंडिडेट बनाया है। तो Ramgarhvidhansabha से बसपा का जो कहने के माहौल पिछले लोक विधानसभा चुनाव 2020 में काफी अच्छा था और इस बार भी काफी ज्यादा बसपा के ही खेमे में दिखाई दे रहा है, ऐसा लगातार तमाम खबरें भी देखने को मिल रही है। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि इस चुनाव के जो परिणाम होंगे वो परिणाम Ramgarhvidhansabha से बहुजन समाज पार्टी के लिए कितने ज्यादा कारगर साबित होते हैं या फिर निर्णायक देखने को मिलते हैं, क्योंकि इसके बाद बिहार में भी दिल्ली प्रदेश के साथ साथ 2025 में विधानसभा के चुनाव होंगे और बिहार में जिस विधानसभा के चुनाव को लेकर बसपा की तैयारियां लंबे समय से जारी है, संगठन को लेकर, कैडर कैंप की मीटिंगों को लेकर लगातार बसपा कहने के बिहार प्रदेश में एक्टिव मोड में दिखाई दे रही है। अब 2025 में बिहार में अगर बसपा अपनी तमाम उन विधानसभा सीटों को मजबूत करने में कारगर साबित हो जाती है तो निश्चित ही 2025 में भी बिहार के लिए कहीं ना कहीं काफी ज्यादा जो परिणाम है वो सकारात्मक देखने को मिल सकते हैं। इंतजार है अब विधानसभा के बिहार में उपचुनाव के नतीजों का, जहां पर Ramgarhvidhansabha को लेकर क्या कुछ होता है, नजरें कहने की इसी पर बनी रहेगी। पूरी की पूरी चर्चा बातचीत को लेकर आपकी राय प्रतिक्रिया लेकर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे National Chaupal के साथ, मिलते नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।